नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आ रही है, वो ये है कि हमारी कैबिनेट ने indigenously develop Akash missile system के Export को हरी झंडी दिखा दी है और अब दोस्तों मिसाइल के क्षेत्र के अंदर इंडिया का भी बड़ा नाम होगा एज ए Export कंट्री। तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों यूनियन कैबिनेट ने आज हमारी लोकली बनी Akash Missile सिस्टम को Export करने को हरी झंडी दे दी है और इसके अलावा डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने यह अनाउंस किया कि वे एक कमेटी का अप्रूवल देते हैं जो फास्टर अप्रूवल के लिए काम करेगी और साथ ही जो Export वर्जन होगा Akash Missile सिस्टम का वो हमारे लोकली डिप्लॉय सिस्टम से अलग होगा। और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने जो ट्वीट किया उसके अंदर लिखा था कि आत्मनिर्भर भारत के तहत हम अपनी कैपेबिलिटी और मैन्युफैक्चरिंग को बहुत ही आगे बढ़ाने जा रहे हैं, स्पेशली डिफेंस प्लेटफॉर्म और मिसाइल के अंदर। और साथ ही उन्होंने लिखा कि आज की कैबिनेट कमेटी जिसे पीएम नरेंद्र मोदी जी अध्यक्षता कर रहे थे, उन्होंने इसके Export को अप्रूवल दिया और साथ ही एक कमेटी बनाने के लिए भी अप्रूवल दे दिया जो फास्टर अप्रूवल के लिए काम करती रहेगी। और दोस्तों आपको बता दें कि Akash Missile सिस्टम पूरी तरह से इंडिया में बना है और छियानवे प्रतिशत इसके अंदर इंडिजिनाइजेशन है, यानी कि इतना कंटेंट इंडियन ही है। ये सरफेस टू एयर मिसाइल है जिसकी रेंज 25 किलोमीटर है। तो दोस्तों अभी तक केवल हम डिफेंस Export के अंदर बहुत सी चीज़ें, पार्ट्स, कंपोनेंट ही बेचा करते थे, लेकिन अब एक मिसाइल सिस्टम को हम सेल करने जा रहे हैं तो इससे हमारे डिफेंस प्रोडक्शन को भी बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा और ग्लोबली भी हम पूरी तरह से कंपटीशन करेंगे मिसाइल क्षेत्र के अंदर। और दोस्तों गवर्नमेंट ने लक्ष्य रखा हुआ है अपने Export को 5 बिलियन यूएस डॉलर तक बढ़ाने का, और इसीलिए अब हाई वैल्यू के डिफेंस प्लेटफॉर्म को भी Export करने पर योजना बनाई जा रही है। और इससे न केवल हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशन इंप्रूव होंगे बल्कि फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज को मदद भी मिलेगी। और दोस्तों डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डीआरडीओ जिसने इस मिसाइल सिस्टम को तैयार किया है, उसने कहा कि ये एक शॉर्ट रेंज का सरफेस टू एयर मिसाइल है और हर तरह के थ्रेट से निपटने में सक्षम है। और दोस्तों जहां तक आकाश वेपन सिस्टम की काबिलियत की बात है तो ये साइमल्टेनियसली मल्टीपल टारगेट को एक साथ में एंगेज कर सकता है, चाहे वे ग्रुप मोड के अंदर हो या फिर ऑटोनोमस मोड के अंदर। और ये दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक काउंटर काउंटर मेजर यानी ECCM फीचर के ऊपर बनाया गया है और ये पूरा वेपन सिस्टम एक मोबाइल प्लेटफॉर्म है, यानी कि इसे एक जगह से कहीं भी ले जाया जा सकता है आसानी से। और इस वेपन सिस्टम को हम ऑलरेडी इंडक्ट कर चुके हैं और ये हमारी एयरफोर्स और आर्मी के साथ में ऑपरेशनल है। तो ऐसे में दोस्तों ये बहुत बड़ा डिसीजन है और इससे आत्मनिर्भर भारत को बहुत बड़ा बल मिलेगा। धन्यवाद, जय हिंद।